नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम राजीव है और आप देख रहे हो filmi Opinion. तो अब हम आपके लिए रिव्यू करेंगे मिशन रानीगंज फिल्म का, जो लास्ट वीक ही रिलीज हुआ है। तो कैसा रहा ये फिल्म, डिटेल्स में बात करेंगे इस वीडियो में। रिक्वेस्ट एक ही है, वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक देखिएगा। कुछ भी अगर पसंद आता है तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। देखिए, फिल्म तो रिलीज होकर एक हफ्ता हो चुका है, लेकिन फिल्म को उतना ज़्यादा मतलब कॉमर्शियल सक्सेस नहीं मिल रही है जितना इस फिल्म को एक्चुअली में मिलनी चाहिए थी। क्योंकि देखिए, वर्ड ऑफ माउथ पब्लिसिटी बोलिए या फिर फिल्म को क्रिटिकल अप्रिसिएशन या लोगों का प्यार जो है वो मिल रहा है, लेकिन वो बॉक्स ऑफिस में रिफ्लेक्ट नहीं हो रहे हैं। लोग शायद वेट कर रहे हैं कि ओटीटी रिलीज का। तो कैसा रहा ये, असल में ये फिल्म कैसा रहा, तो डिटेल्स में बात करेंगे। देखिए, कहानी जो है वो रानीगंज, रानीगंज की, वेस्ट बंगाल रानीगंज की एक कोलियरी बेल्ट की कहानी है, एक हादसे की कहानी है। जब 80 के दशक में एक कोल माइनर्स का ग्रुप था, करीब 71 पीपल का, वो एक कोल माइंस के अंदर में फंस जाते हैं और उनका ही रेस्क्यू ऑपरेशन जो है वो आ, मतलब आ, मिस्टर गिल बोल के एक जो रेस्क्यू ऑफिसर है वो इसको अंजाम देते हैं। और ये पूरा जो प्रोसेस है, किस तरीके से, किस टेक्निक के साथ वो लोगों को निकालते हैं, बेसिकली उसी की कहानी है। अब दोस्तों, इसकी पॉजिटिव साइड, नेगेटिव साइड सारे बात करेंगे और साथ में ये भी आपको बताएंगे कि ये फिल्म क्यों कमर्शियल सक्सेस को नहीं मिल पा रही है। लेकिन पहला चीज़ जो है कि इस फिल्म की जो मुझे अच्छी लगी है कि इसकी जो रिसर्च वर्क है, 1985 या 86 की कहानी है शायद, तो उस समय जैसे इस इस चीज़ को अंजाम दिया गया था और जिस आ, मतलब तरीके से मतलब पूरा कहानी को जो प्रोसेस में दिखाया गया है, तो वो रिसर्च वर्क काफ़ी अच्छा है, रिसर्च की टीम काफ़ी है, डायरेक्टर ने काफ़ी ज़्यादा मेहनत किया है इसकी स्क्रिप्ट को बनाने में। तो ये बहुत एक अच्छी बात है जो मुझे यहाँ पे रिफ्लेक्ट होती है, दिखती है। साथ ही में अगर मैं बात करूं कि इसके अंदर में देखिए, इसकी जो मतलब जो जो ग्राउंड के नीचे का मतलब माइंस के अंदर का जितना शूट हुआ है, जहाँ पे दिखाया गया, मतलब शूट तो माइंस के अंदर नहीं होते हैं, शूट जो है वो बाहर स्टूडियो में है, लेकिन जैसे ही वो माइंस को बनाया गया, जिस तरीके से उसको दिखाया गया, वो काफ़ी अच्छा लग रहा है देखने में। और वहाँ पे जितने भी माइन वर्कर्स वगैरह जो है उन्होंने काफ़ी अच्छा काम किया, उनका परफॉर्मेंस काफ़ी बढ़िया है। इवन उनके परिवार वाले जो है, जो बाहर से रिएक्शन दे रहे हैं कि अंदर में उनके बेटा फंसा हुआ है, किसी का पति फंसा हुआ है, तो उनका भी परफॉर्मेंस जो है उस हिसाब से काफ़ी सही लग रहा है। गाँव वालों के किरदार में वो लोग काफ़ी अच्छा काम किया है। और साथ ही में ये भी बताएंगे कि इस फिल्म का जो और एक अच्छी चीज़ है कि फिल्म बहुत फास्ट पेस्ड है, दो घंटा अठारह मिनट का रन टाइम है, तो आप बैठोगे और एकदम एज ऑफ द कॉर्नर, मतलब आप बोल सकते हो इसका मतलब एक्सपीरियंस होगा कि as of the seat experience के फटाफट फटाफट जो है वो कहानी आगे बढ़ रही है, कहानी कहीं पे रुकी नहीं हुई है, क्योंकि इन लोगों के बात हाथ में भी वक्त नहीं है और डायरेक्टली इनटू दी बिजनेस, मतलब ऐसा कोई ये वो बहुत कुछ नहीं है। पहला सीन इंट्रोडक्शन हुआ आ, हमारे आ, सरदार जी का, मतलब गिल साहब का, जो किरदार akshaykumar प्ले कर रहे हैं, तो उनका किरदार कैसा है वो दिखाया। बस नेक्स्ट फिल्म जो है टाइटल क्रेडिट, उसके अंदर में गाना डाल दिया, एक जो गाना रखना था वो वहां पे दिखा दिया और उसके बाद directly back into business कि जो हादसा है, हादसा होता है, होने के बाद वो ऑपरेशन में लग जाता है। और ये पूरा फिल्म जो है ऑपरेशंस का दिन और उसका पहला वाला दिन करीब अड़चालीस, अड़तालीस घंटे का पूरा जो टाइम है वो टाइमलाइन को ही दिखाता है, जो आपको एक ऐसा महसूस दिलाता है कि कहानी बहुत ही फास्ट पेस्ड है। तो ये मुझे अच्छा लगा है फिल्म से। अब अगर नेगेटिव साइड की बात करूँ तो देखिए नेगेटिव साइड ये है, ये भी ना चलने का और एक वजह जो है कि इसमें जो akshaykumar का जो फैंस है, मतलब उसका जो फैंडम जो है वो वर्क नहीं करेगी, क्योंकि यहाँ पे akshaykumar हीरो नहीं है। akshaykumar इस फिल्म की प्रोटैगनिस्ट है, he is playing the central character, the lead character of the film, जो लोगों को मतलब मोटिवेट करता है, लोगों को मतलब आप बोल सकते हो लोगों को आश्वस्त करता है कि उनके परिवार वालों के साथ कुछ गलत नहीं होगा। वो एक मसीहा बन के यहाँ पे उभरते हैं। लेकिन ये इस पर्टिकुलर किरदार के अंदर में कोई हीरोइज्म नहीं है in terms of showing of the heroism. Heroism definitely है उनकी सोच में, हीरोइज्म डेफिनेटली है उनकी uh, बात करने में, हीरोइज्म डेफिनेटली है कि वो कितने अच्छे इंसान है, वो कितने भगवान के बाद उनको अगर रखा जाए तो वो भी कम नहीं होगा जिस तरीके से फिल्म के अंदर में दिखाया गया। लेकिन हम लोग बॉलीवुड में हीरो जैसे समझते हैं akshaykumar को, हम लोग जिस अवतार में देखना चाहते हैं उस अवतार में akshaykumar यहाँ पे नहीं आ रहे। तो ये एक बहुत ही बड़ा रीजन है फिल्म को बैकफायर करने की। दूसरा चीज कहूंगा कि देखिए हर फिल्म में मैं अभी रिसेंट एक, अ, मतलब एक फेनोमेनन, एक, अ, टेंडेंसी में, अ, नोटिस कर रहा हूँ दर्शकों में कि हॉल के अंदर में दर्शक अगर जिस फिल्म को समझ नहीं पाते, आखिर में जाके क्लूलेस हो जाते हैं, वो निकलने के बाद ना उस फिल्म को लेके चर्चा करते हैं, बाद में जाके घर में जाके किसी से बात करते हैं, जिसने ऑलरेडी देखा है उससे बात करते हैं, इस क्या भाई मेरे को समझाओ कि हुआ क्या अल्टीमेटली। और इससे जो होता है, या सोशल मीडिया में लिखता है, तो इससे क्या होता है कि लोगों का जो है उस फिल्म को लेके देखने के बाद भी दो तीन दिन तक उसका जो मतलब, अ, अ, एक, अ, मोड रहता है जहां पे लोग उसको बात करते हैं, चर्चा करते हैं, और ये एक सबसे बड़ी पब्लिसिटी का, अ, मीडियम होता है। लेकिन जिस फिल्म के अंदर में जो, अ, ओपन एंडेड नहीं क्लोज एंडेड फिल्म होती है, जहां पे कहानी वहीं पे खत्म होती है जैसे इस फिल्म में हो, हो रही है, और आखिर में बहुत ज्यादा इमोशनल चीजें जो है आप दिखा देते हो, तो लोग हॉल के अंदर में अंधेरे में तो अपना रुमाल निकाल के आंसू पोंछ लेते हैं, निकलने के बाद खुद को स्टर्ट दिखाने के लिए, खुद को मतलब शेर दिखाने के लिए बताता है कि अरे नहीं बस ये तो फिल्म था, बस ये यहीं पे खत्म है और कुछ नहीं है। तो लोग, अ, सिनेमा घर से घर तक, वो सिनेमा हॉल से घर तक कुछ वापस नहीं ले जाते हैं। और यही बेसिकली इस फिल्म के साथ हो रहा है कि इस फिल्म को उतना खास जो है पब्लिसिटी नहीं मिल पा रही है। हालांकि फिल्म मैं कहूँगा अच्छी है, akshaykumar के पर्सपेक्टिव से अगर, अ, उनकी फिल्म के हिसाब से देखो तो वैसे ना देख के, अगर ये मान लीजिए आयुष्मान खुराना या फिर राजकुमार राव, अगर ये हीरो होते, नवाजुद्दीन सिद्दीकी, अगर ये लोग हीरो होते तो शायद फिल्म को वो क्रिटिकल अप्रिसिएशन भी मिल जाता जो akshaykumar रहने की वजह से नहीं मिल पा रही है। तो ये एक बड़ी चीज़ है कि आपको ये फिल्म को फिल्म के पर्सपेक्टिव से देखना पड़ेगा, इस फिल्म को मेकिंग के पर्सपेक्टिव से देखना पड़ेगा, कहानी की ग्रिपिंग के पर्सपेक्टिव से देखना पड़ेगा, ना कि ये akshaykumar है तो भाई मेरे को वो मसालादार चीज़ जो है वो मुझको दिलाओ।
तो वो चीज़ अगर आप इसको नज़रअंदाज करते हो तो ये डेफिनेटली एक वॉचेबल फिल्म है और आप इसको थॉरोली एंजॉय करोगे। दोस्तों यही था बेसिकली मेरा असेसमेंट, मेरा review about the film called Mission Raniganj. तो कैसा लगा आपको मुझे कमेंट में आके बता सकते हो। कुछ भी अगर इस वीडियो से अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं आपके साथ मेरा अगला कोई वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा।